तुम्हारा जो प्रश्न आया है, ऐसे न जाने कितने प्रश्न मेरे पास आए कि मासिक धर्म की स्त्री के हाथ का बना भोजन नहीं करना चाहिए।
नमस्कार गुरुजी, मैं हिमाचल प्रदेश से कृष्ण चंद बात कर रहा हूँ। मैं आपके वीडियो काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ और मुझे आपके वीडियो बहुत बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं भी आज आपके पास एक सवाल लेके आ गया और मेरे सवाल का जवाब ज़रूर दीजिएगा गुरुजी, कि जब भी कोई गृहस्थी वाला पुरुष जो गृहस्थी जीवन में है और वो साधना पथ पे चला हुआ है और वो कभी मानसिक धर्म पे जो स्त्री होती है, मानसिक धर्म पे जब जिस टाइम होती है, क्या वो उस टाइम उसके हाथ के बनाया हुआ भोजन स्वीकार कर सकता है, खा सकता है या नहीं? क्योंकि हमारे यहाँ बोलते हैं कि जब भी कोई इस तरह कोई साधना पथ पे होता है या कोई पूजा-पाठ करता है तो उसे उस टाइम पे उस स्त्री के हाथ का भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए जब वो मानसिक धर्म पे होती है उस टाइम। तो उन लोगों का कहना है कि उसकी पूजा फलीभूत नहीं होती है अगर वो ऐसे स्थिति पे औरत के हाथ का भोजन ग्रहण करता है और pooja-path इत्यादि करता है। तो धन्यवाद गुरुजी, आप मेरे प्रश्न का उत्तर ज़रूर दीजिएगा।
कुछ बातों को ना बहुत ध्यान से समझना होता है, क्योंकि अगर वो बातें ध्यान से नहीं समझी गई तो क्या होगा कि जीवन की जो बहुत सारी ऊर्जा है ना, वो इन्हीं कामों में खराब हो जाएगी। बहुत सारी ऊर्जा, एक सीमित ऊर्जा है हमारे पास और उसका हमें उपयोग करना है। अभी तुम कह रहे हो कि तुम्हारे यहाँ लोग कहते हैं कि अगर मासिक धर्म में कोई स्त्री है, उसके हाथ का भोजन करोगे तो साधना सफल नहीं होगी, पुण्य की प्राप्ति नहीं होगी। कौन सी साधना की बात कर रहे हो तुम? ऐसी कौन सी साधना है कि जो इतनी छोटी है कि मासिक धर्म वाली स्त्री के हाथ का अगर भोजन करोगे तो वो साधना तुम्हारी नष्ट हो जाएगी? ऐसी तो कोई साधना नहीं। और यदि तुम्हें भोजन नहीं करना तो अपने हाथ से उसे भोजन कराओ, खुद बनाकर कराओ, तब तुम्हारी साधना और फलीभूत होगी। क्यों? ये जो भीतर का भाव है ना कि उस स्त्री के हाथ का भोजन, उस स्त्री के हाथ का भोजन करके ही तो तुम अब तक अपने आप को चला रहे हो।
वो एक कुछ दिन ऐसे होते हैं जिन दिनों यदि वो भोजन बनाती है तो उसके लिए असुविधा होती है। तो प्राचीन काल के लोगों ने ये सोचा कि किस तरह से हम स्त्री को विश्राम दें, क्योंकि मनुष्य स्त्री को विश्राम तो देना ही नहीं चाहता। स्त्री को एक 24 घंटे की मशीन बनाकर रखना चाहता है जो उसका, उसके घर का हर प्रकार का काम करे, बस उसे आराम नहीं देना है, उसे एक मशीन की तरह लगाए रखना है। अब उस मशीन को कभी तो आराम चाहिए ना, तो कैसे दिया जाए? तो ये जो चिंतन हमारे प्राचीन बुजुर्गों का रहा, ऋषि मुनियों का रहा, क्या कि इन दिनों उसे पूर्ण विश्राम दे दो। अब कैसे दे दो पूर्ण विश्राम? कोई पूर्ण विश्राम में रहने कैसे देगा? नहीं रहने देगा। तो उसके साथ इस धर्म के क्रियाकलाप को जोड़ा गया, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति कोई ना कोई पूजा तो कर ही रहा है, साधना कर ही रहा है। तो उसको ये एक कॉन्सेप्ट दिया, समझाया कि देखो यदि इन दिनों तुम स्त्री के हाथ का भोजन करोगे ना तो तुम्हारी साधना नष्ट हो जाएगी, तुम्हें पुण्य की प्राप्ति नहीं होगी। अब इस बहाने से, इस भय से वो स्त्री को आराम देगा, नहीं तो कभी नहीं देगा। अगर ये भय नहीं बिठाया गया होता, साधना इत्यादि तुम्हारी कोई नष्ट नहीं होने वाली, क्योंकि यदि तुम खुद भोजन नहीं करोगे तो कहां से लाओगे भोजन? होटल से, रेस्टोरेंट से, ढाबे से? तो वो लोग क्या बहुत शुद्ध होते हैं? लेकिन यदि घर की स्त्री उस काल में भी भोजन बना रही है, तुम्हें खिला रही है, विज्ञान का युग है, ये प्राचीन काल की बातें थी, आज के युग में छोटा परिवार है और उस छोटे परिवार के अंदर यदि ऐसे में वह स्त्री उस दिन भोजन नहीं बनाएगी तो क्या करोगे फिर? बाहर का ही खाओगे ना। तो वह ज़्यादा शुद्ध है या घर की स्त्री का ममतामयी भोजन? इन व्यर्थ की बातों से बाहर निकलो, ये बहुत व्यर्थ की बातें हैं, कोई सार नहीं रखती। तुम्हारे भोजन में ऐसा क्या प्रवेश कर जाएगा जिसके कारण तुम्हारी तपस्या नष्ट हो जाएगी? सोचो, बताओ, क्या चीज है उस मासिक धर्म वाली स्त्री के हाथ के बने भोजन में जो तुम्हारे पुण्य को नष्ट कर देगी? अरे तुम्हारी घर की स्त्री है, तुम्हारी मातृशक्ति है वो।
तुम्हारे लिए इतने भाव से वो भोजन तैयार कर रही है और तुम कह रहे हो कि हमारी साधना नष्ट हो रही है। साधना नष्ट ये सोच कर हो जाएगी। यदि तुम उस स्त्री के हाथ का भोजन करते समय ये भाव रखोगे कि हमारी साधना नष्ट हो रही है तो निश्चित रूप से नष्ट होगी। वैसे बिल्कुल नहीं होगी नष्ट, क्योंकि नष्ट होने का कोई वैज्ञानिक कारण भी नहीं है, कोई आध्यात्मिक कारण भी नहीं है। लेकिन बस ये एक विकल्प दिया गया उस स्त्री को आराम करने के लिए प्राचीन काल के ऋषियों ने, बुजुर्गों ने, सिद्धों ने कि कोई ना कोई तो ऐसा हमें उपाय करना होगा जिससे स्त्री को विश्राम मिले। तो वे सभी लोग जो ये सोचते हैं कि मासिक धर्म वाली स्त्री दोषपूर्ण हो गई, ये सोच जीवन से निकाल दो, क्योंकि ये सोच ही तो सबसे बड़ा रोग है। ये सोच ही तो आपकी साधना को भंग कर रही है। इस सोच को तोड़ना है और अपने जीवन को उन ऊंचाइयों की ओर ले जाना है जो आपको ये छोटे छोटे से जो बैरियर हैं, जो बाधाएं हैं, जो गड्ढे हैं, ये समझ लीजिए गड्ढों में गिरना है। ये छोटे छोटे गड्ढे बने हैं जो माया ने बना दिए हैं कि ऐसा करोगे तो ये पाप लगेगा, ऐसा करोगे तुम्हारी साधना नष्ट हो जाएगी। और ये जो साधक होता है, साधक तो अपनी साधना में इतना निमग्न होता है, इतना लीन होता है कि उसे पता ही नहीं किसके हाथ का भोजन मिल रहा है, कैसा मिल रहा है, कौन उसे भोजन दे रहा है। और तुम कहते हो कि तुम्हारे आसपास के लोग कहते हैं इस बात को कि यदि ऐसी स्त्री का भोजन करोगे तो साधना नष्ट हो जाएगी। दरअसल भीतर की जो भाव दशा है ना, वह किसी भी साधना को सशक्त करती है या नष्ट करती है, ये बात समझ लो। सबसे बड़ी बात, अगर तुमने भीतर ये ठान लिया, ये सोच लिया कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि मासिक धर्म की स्त्री यदि मुझे भोजन करा रही है तो मेरी पत्नी है, माँ है, बहन है, कोई भी है, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो फर्क पड़ेगा ही नहीं, बिल्कुल नहीं पड़ेगा। और यदि ये सोचना शुरू कर दिया, इस भाव में कोई दोष ले आए, तो फिर कितनी साधना कर लो, वो सब साधनाएं निष्फल हो जाएंगी, सब साधनाएं। सारी बात एक ही चीज की है कि किसी को भी दोष देकर, उसे नीचा दिखाकर, उसे हे दृष्टि से देखकर, या ये कह कर कि तुम्हारे कारण मेरी साधना भंग हो रही है, बस ये भाव ही दोषपूर्ण है। कभी कोई भावना इस तरह की यदि रखी तो सारा खेल खराब हो जाएगा। एक प्रसंग मुझे याद आता है, उस प्रसंग में बात है कि एक व्यक्ति इबादत कर रहा है, बैठा है उसके ख्याल में, और मजनू उसके आगे से निकल जाता है। तो वो आदमी मजनू को डांटता है, कहता है कि तुझे इतनी समझ नहीं कि जब कोई इबादत कर रहा हो तो उसके आगे से नहीं निकलते, मनाही है। तू मेरे आगे से निकल कैसे गया, देखता नहीं कि मैं उसकी इबादत कर रहा हूं। तो मजनू बहुत जोर से हंसने लगा, बहुत जोर से, खूब हंसा। तो आदमी और नाराज हो गया, उसने कहा हंसने की क्या बात है इसमें? तो मजनू ने कहा कि तुम किसकी इबादत कर रहे थे? तो उसने कहा उसकी इबादत जिसने सारी कायनात को बनाया है, उस मालिक की इबादत। तो मजनू कहता है कि उसकी इबादत करते समय तुम्हें यह ख्याल कैसे रहा कि तुम्हारे आगे से कोई गुजर गया? मैं तो अपनी लैला के ख्याल में जा रहा था, वो जो एक इंसान है वो लैला, और उस लैला के ख्याल में मैं इतना खो गया था, इतना लीन हो गया था कि मुझे इस बात का ही ख्याल नहीं रहा कि कोई आदमी बैठा इबादत भी कर रहा है। और तुम्हें ये ख्याल कैसे रहा? इसका मतलब तुम उसके ध्यान में थे ही नहीं, उसकी याद में थे ही नहीं। यदि तुम उसकी याद में होते, उसके ख्याल में डूबे होते, यदि सच में इबादत में लगे होते तो तुम्हें पता ही नहीं चलता कि तुम्हारे आगे से कौन गुजरा, जैसे मुझे पता नहीं लगा उस लैला के ख्यालों में कि मैं किसी इबादत करने वाले के आगे से गुजर गया हूँ। तो अगर तुम्हारे ख्याल में ये रहा कि मासिक धर्म वाली स्त्री भोजन करा रही है, तो तुम्हारा ध्यान तो साधना में है ही नहीं, पूजा में है ही नहीं, तुम्हारा ध्यान तो इन व्यर्थ की बातों में है। तो ये जो व्यर्थ की बातें हैं ये तुम्हारी इस साधना और पूजा को नष्ट कर देगी। बड़े भक्ति भाव के साथ, धन्यवाद के साथ, अहोभाव के साथ तुम मासिक धर्म में जो स्त्री है उसके हाथ का भोजन कर सकते हो, उसमें कोई दोष नहीं, किसी प्रकार का दोष नहीं। इस भाव को गहराओ और उसके ध्यान में लीन होने का प्रयास करो। बस जब तुम उसके ध्यान में ज़्यादा लीन होगे तो बाकी की सब चीज़ें गौण हो जाती हैं, वो नीचे छूट जाती हैं। अपने को ऊपर की ओर ले जाओ और इन अनावश्यक बातों को नीचे ही छोड़ दो।